नमस्कार दोस्तों, PathFinder में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर Mahipal Singh Rathore और आज इस lecture में मैं आपके साथ चर्चा करूंगा 9/11 के हमलों के बारे में। आज से 20 साल पहले 11 सितंबर 2001 को अमेरिका के इतिहास में, इनफैक्ट मानव इतिहास का सबसे बड़ा आतंकवादी हमला हुआ था, जिसमें 3000 जानें गई थी, 25,000 लोग इंजर्ड हुए थे और इन हमलों ने अफगानिस्तान और इराक जैसे देशों के इतिहास को बदल के रख दिया। ये जियोपॉलिटिक्स का एक बहुत बड़ा इवेंट था जिसने ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी को काफ़ी हद तक शेप किया है। लेकिन इन हमलों के पीछे आखिर किसका हाथ था, असलियत में किसकी साजिश थी और सऊदी अरेबिया की गवर्नमेंट का यहाँ पर क्या रोल था, इन सभी पॉइंट्स को हम डिस्कस करेंगे इस lecture में। रिसेंटली यूनाइटेड स्टेट्स के राष्ट्रपति जो बाइडेन ने ये कहा है कि 11 सितंबर 2021 को कुछ डॉक्यूमेंट्स जो क्लासिफाई कर दिए गए थे, गोपनीय कर दिए गए थे जब ये 9/11 की इंक्वायरी चल रही थी, उन्हें अब Declassify किया जाएगा, पब्लिक डोमेन में लाया जाएगा। तो ये पब्लिक डोमेन में आखिर ऐसी क्या जानकारी आएगी जिसके कारण सब कुछ बदल सकता है और क्या जानकारी हमें अभी तक उपलब्ध है, उन्हीं सब पॉइंट्स को मैं आपको आज बताने वाला हूं। तो आगे बढ़ें उससे पहले बताना चाहता हूं कि Unacademy ऐप पर आप मुझे जरूर फॉलो करें इस आईडी पर, ताकि मेरे जितने भी Special Classes हैं उनके अपडेट्स आपको प्राप्त हो जाएं। If you are following me over there you will get a notification whenever I am going live. और इस lecture का पीडीएफ और PathFinder के अन्य सभी लेक्चर्स का पीडीएफ आपको PathFinder के ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। तो रिसेंट न्यूज़ ये है कि जो बाइडेन ने अपनी सरकार को ये कहा है कि Declassify कीजिए उन डॉक्यूमेंट्स को जो September 11 attacks के जांच से संबंधित हैं। और ये डॉक्यूमेंट्स ऐसा माना जाता है कि सऊदी अरेबिया की गवर्नमेंट और तत्कालीन बुश एडमिनिस्ट्रेशन को काफ़ी हद तक दोषी ठहराते हैं कि उनके यहाँ पर मिलीभगत थी या फिर उन्होंने दोषियों को बचाने की कोशिश करी थी काफ़ी बड़े स्तर पर। तो पूरे 20 साल बाद मामले से पर्दा उठने जा रहा है। अब सबसे पहले तो ये जान लो कि 9/11 attacks में एग्जैक्टली हुआ क्या था। हम कई बार कहते हैं 9/11 का हमला, लेकिन हुआ क्या था? क्या ये डब्ल्यूटीसी इमारत पर एकमात्र हमला था? जी नहीं। तो यहाँ पर एक बड़े स्तर का हमला प्लान किया गया था। किसके द्वारा? एक Islamist terrorist organisation al Qaeda के द्वारा ये हमला प्लान किया गया था। 19 आतंकवादियों ने अलग-अलग हिस्सों में बंटकर अलग-अलग टीम्स में जाकर 4 हवाई जहाज को हाईजैक कर लिया था। ये चारों अमेरिका की डोमेस्टिक एयरलाइंस थी, ये एक से दूसरे शहर तक जा रही थी। तो इन हवाई जहाज़ों को हाईजैक किया जाता है और इन हाईजैक प्लेन्स को ज़बरदस्ती अमेरिका के बड़े-बड़े बिल्डिंग्स में क्रैश करवाया जाता है। सबसे बड़ा और फेमस हमला था World Trade Center पर। तो न्यूयॉर्क शहर की दो गगनचुंबी इमारतें डब्ल्यूटीसी नॉर्थ और साउथ या डब्ल्यूटीसी 1 और 2 बिल्डिंग्स, ये जब बनी थी तो बहुत ही ऊंची बिल्डिंग्स थी 1970s में। These were the tallest buildings of that time. तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट कमर्शियल सिंबल था अमेरिकी कैपिटलिज्म का, अमेरिका की ग्रोथ का, इकोनॉमी का। तो इन बिल्डिंग्स में दो हवाई जहाज़ों को कुछ ही मिनट के अंतराल में क्रैश करवाया जाता है और लगभग डेढ़ घंटे बाद ये दोनों बिल्डिंग्स धराशायी हो जाती हैं, जिसमें हज़ारों लोगों की जानें जाती है, क्योंकि यहाँ पर कई सारे ऑफिसेज थे, कई लोग बाहर नहीं निकल पाए समय रहते और उनकी इस बिल्डिंग के कोलैप्स में और इस प्लेन क्रैश में मृत्यु हो जाती है। तीसरा हवाई जहाज़ अमेरिका के मिलिट्री के हेडक्वार्टर पेंटागन में क्रैश करवाया गया। तो पेंटागन में वैसे बहुत नुकसान नहीं हुआ, क्योंकि एक प्लेन का जो ये हिस्सा, ये प्लेन जो है वो बिल्डिंग के एक हिस्से में ही क्रैश कर पाया था। तो यहाँ पर World Trade Center जितना बड़ा नुकसान नहीं था, बट अगेन यहाँ पर भी कई लोगों की जानें गई थी और जान माल को बहुत नुकसान हुआ था। ऑफ कोर्स यहाँ पर डब्ल्यूटीसी के आसपास की बिल्डिंग्स को भी बहुत नुकसान हुआ, बिलियंस ऑफ डॉलर्स का नुकसान हुआ था इन बिल्डिंग्स को। चौथा हवाई जहाज जिसे हाईजैक किया गया था, उसका टारगेट था वॉशिंगटन डीसी, यानी कि अमेरिका का कैपिटल, और उसमें भी जो वहाँ की कांग्रेस की बिल्डिंग है जिसे यूएस कैपिटल कहा जाता है, इस बिल्डिंग को कहते हैं यूएस कैपिटल बिल्डिंग। यहाँ पर कांग्रेस बैठती है, कांग्रेस के जो वहाँ की पार्लियामेंट है उसके दोनों सदन बैठते हैं। तो या तो ये कैपिटल बिल्डिंग या फिर व्हाइट हाउस जो कि राष्ट्रपति का निवास है, इन दोनों में से किसी एक बिल्डिंग पर उस हवाई जहाज को क्रैश करवाना था। लेकिन उस हवाई जहाज के यूनाइटेड 93 उस फ्लाइट का नाम था, उस हवाई जहाज के यात्रियों ने हाईजैकर्स के साथ एक झड़प करी और वो प्लेन शहर से दूर कहीं खेतों में क्रैश हो जाता है। तो ये चौथा प्लेन जो है ये अपने गंतव्य तक नहीं पहुंच पाया, वरना और भी बड़ा हमला ये साबित हो सकता था। खैर ये तीन हवाई जहाज जो थे इन्होंने ही बहुत नुकसान पहुंचाया। तीन हज़ार लोगों की यहाँ पर मृत्यु हो जाती है, जिसमें कई फायर फाइटर्स, कई पुलिस वाले शामिल थे जो उन जलती World Trade Center की बिल्डिंग से लोगों को निकालने के लिए अंदर गए थे। पच्चीस हज़ार लोग यहाँ पर इंजर हुए थे, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड इंजर्ड। ये दुनिया का आज दिन तक का सबसे डेडलीएस्ट टेररिस्ट अटैक है। इससे बड़ा आतंकवादी हमला दुनिया में कभी नहीं हुआ है। इनफैक्ट अमेरिका की धरती पर यह दूसरा सबसे बड़ा हमला है। इससे पहले केवल वर्ल्ड वॉर टू में, यानी कि जब वर्ल्ड वॉर चल रहा था उस समय इतना बड़ा हमला हुआ था, वो भी एक मिलिट्री हमला था जो किसी एक देश ने किया था। जापान ने जब पर्ल हार्बर पर हमला किया था तब इससे ज्यादा यूएस नागरिक यूएस की धरती पर मारे गए थे। उसके बाद साठ सालों में कभी भी इतना बड़ा हमला अमेरिका पर नहीं हुआ था टिल 2001 एंड आज भी नहीं हुआ है। तो ये थी 9/11 Attacks की दास्तान। तो एक बार को जब ये हमला हुआ तो कई लोगों को समझ में नहीं आया कि ये हमला हुआ कैसे, इतना बड़ा हमला अमेरिका जैसे देश पर कुछ आतंकवादियों ने कर दिया, केवल 19 लोग मिलकर इतना बड़ा हमला कैसे अंजाम दे सकते हैं। ना तो इन्हें किसी देश का समर्थन हासिल था, ना ही इन्हें कोई नॉर्थ कोरिया या फिर ईरान जैसे ऐसे रोग स्टेट का समर्थन हासिल था जो अमेरिका का दुश्मन हो। यह हमला किया था al qaeda नाम के एक आतंकवादी संगठन ने, और al qaeda का सरगना था ओसामा बिन लादेन, जो उस समय अफगानिस्तान में छुपा हुआ बैठा था।
लेकिन ये कहानी जो है 9/11 की 2001 में शुरू नहीं होती है, इसकी शुरुआत लगभग उस समय से 30 साल पहले हो जाती है 1973 में। तो देखिए, अफगानिस्तान में जब राजा हुआ करते थे किंग जाहिर शाह, उनके एक कजिन ने वहां पर तख्ता पलट कर दिया और कम्युनिस्ट सपोर्ट की मदद से अफगानिस्तान में अपनी सरकार स्थापित कर दी। तो कम्युनिस्ट एक तरह से अफगानिस्तान में पावर में आ जाते हैं और ये धर्म पर क्रैकडाउन शुरू कर देते हैं। इनके धर्म के क्रैकडाउन के कारण जो वहां के इस्लामिस्ट थे वो इनसे नाराज हो जाते हैं और कई सारे इस्लामिस्ट को क्रैकडाउन के कारण देश छोड़कर जाना पड़ता है। ये चले जाते हैं पाकिस्तान। पाकिस्तान में इनका खुली बाहों से स्वागत होता है और आगे क्या कहानी रहेगी वो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन अभी ये जान लो कि अफगानिस्तान में कुछ साल के लिए जब ये सोशलिस्ट गवर्नमेंट थी तो इसने शरिया लॉ को पूरी तरह से हटा दिया था, महिलाओं को बराबरी का दर्जा दे दिया था, महिलाओं के एजुकेशन पर ध्यान दिया जाता था और वहां पर महिला मंत्री भी हुआ करती थी। इनफैक्ट आज के समय में अमेरिका में जो वाइस प्रेसिडेंट है कमला हैरिस, उनसे दशकों पहले अफगानिस्तान में एक महिला डेप्यूटी हेड ऑफ स्टेट हुआ करती थी, यानी कि वो वाइस प्रेसिडेंट के बराबर एक पद हो जाता है। तो 1980 से 86 तक अनाहिता रातेबजाद जो हैं ये पहली महिला डेप्यूटी हेड ऑफ स्टेट रही थी। तो महिलाएं इस डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ अफगानिस्तान में काफी इंपॉर्टेंट पदों पर मौजूद थी। खैर, आते हैं फिर से जियोपॉलिटिक्स पर। तो ये समय कोल्ड वॉर का था, शीत युद्ध का था और उस समय यूनाइटेड स्टेट्स और ब्रिटेन ये बिल्कुल भी नहीं देख पा रहे थे कि सोवियत यूनियन सेंट्रल एशिया के एक काफी इंपॉर्टेंट देश अफगानिस्तान में अपना कब्जा जमाने में, अपना इन्फ्लुएंस जमाने में सक्सेसफुल हो चुका है। तो इसीलिए यूएस और ब्रिटेन ने वो जो इस्लामिस्ट थे जो अफगानिस्तान छोड़कर पाकिस्तान चले गए थे, उन्हें हथियार और पैसा मुहैया कराना शुरू किया। तो एक जिहादिस्ट मूवमेंट शुरू होता है अगेंस्ट द गॉडलेस कम्युनिस्ट्स, यानी कि जो भगवान में बिलीव नहीं करते थे उन कम्युनिस्ट के खिलाफ एक जिहाद छेड़ा जाता है इन इस्लामिस्ट के द्वारा। और यहाँ पर कई यंग नेता थे जो आगे चलकर तालिबान जैसे संगठनों का भी हिस्सा बनते हैं। इनमें अहमद शाह मसूद जैसे भी लोग थे जो कट्टर इस्लाम के खिलाफ थे। तो कई तरह के यहाँ पर लोग शामिल थे जिनको पाकिस्तान से फंडिंग दी गई और इन्होंने 70 और 80 के दशक में कम्युनिस्ट शासन के खिलाफ अफगानिस्तान में एक जिहाद छेड़ दिया। इन्हें कहा जाता था मुजाहिदीन और इन मुजाहिदीन मिलिटेंट्स के कारण अफगानिस्तान में अस्थिरता हो जाती है और अस्थिरता इतनी बढ़ गई कि सोवियत यूनियन को लगा कि ये जो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ अफगानिस्तान है इससे कुछ संभल नहीं रहा है, तो इन्होंने खुद हमला कर दिया वहां पर 1979 में और अगले 10 साल ये अफगानिस्तान में मौजूद रहे। अब इसी समय एक बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पर रोल था सऊदी अरेबिया का। आप में से सभी ने ये जरूर सुना होगा कि यूएसए ने, सीआईए ने ओसामा बिन लादेन को पैसा दिया था 1980s में, मुजाहिदीन को सपोर्ट करते थे, बिल्कुल करते थे, लेकिन सऊदी अरेबिया का जो रोल है वो कई बार अनदेखा कर दिया जाता है। देखो, सऊदी अरेबिया और पाकिस्तान ये दोनों यंग देश थे उस समय, दे वर यंग नेशंस जो इस्लाम को अपनी सेंट्रल आइडेंटिटी मानते थे और सऊदीज और पाकिस्तानीज के बीच में काफ़ी क्लोज रिलेशंस रहे थे शुरुआत से। इनफैक्ट ये बात भी ज़्यादा बाहर आई नहीं थी, लेकिन 1971 में सऊदी एयरफोर्स ने सीक्रेटली कराची को अपना एयर कवर प्रोवाइड किया था। तो सऊदी अरेबिया की जो रूलिंग फैमिली थी वो बहुत ही डीपली रिलीजियस है और उन्हें लगता था कि ये कम्युनिस्ट शासन अगर अफगानिस्तान के माध्यम से ईरान और अन्य देशों में फैल गया मिडिल ईस्ट में, तो ये बहुत ही गलत होगा। This is heresy. Heresy यानी कि धर्म के खिलाफ अगर कोई चीज़ होती है तो उसको हेरेसी कहा जाता है। तो इसीलिए वो नहीं चाहते थे कि सोवियत यूनियन पर्शियन गल्फ यानी कि खाड़ी देशों की तरफ बढ़े और इसको रोकने के लिए सऊदी अरेबिया के अमीर लोग जिनके पास तेल के कारण अकूत धन संपदा मौजूद थी, इन्होंने पैसा मुहैया कराना शुरू किया। पाकिस्तान में बैठे उन मुजाहिदीन्स को या पाकिस्तान के द्वारा ट्रेन किए जा रहे उन मुजाहिदीन्स को जो अफगानिस्तान में कम्युनिस्ट सरकार से, अफगानिस्तान में यूएसएसआर की कठपुतली सरकार से लड़ रहे थे। उसी समय सऊदी अरेबिया के कई अमीर लड़के, कई अमीर घरानों के लड़के भी जिहाद लड़ने के लिए अफगानिस्तान पहुंच जाते हैं और उन्हीं में से एक था ओसामा बिन लादेन। तो एक तरह से पाकिस्तान जो है ये फ्रंट लाइन स्टेट बन गया था सोवियत एम्बिशंस को रोकने के लिए। तो एक तरफ यहाँ पर यूएसए का इंटरेस्ट था जो कि जियोपॉलिटिकल था, सामरिक दृष्टि के अनुसार वो यूएसएसआर को रोकना चाहता था, जबकि सऊदी अरेबिया जैसे देश धार्मिक कारणों से सोवियत यूनियन को आगे बढ़ने नहीं देना चाहते थे और वो इसीलिए पाकिस्तान के इस एफर्ट को या मुजाहिदीन को पूरी तरह से सपोर्ट कर रहे थे। सऊदी अरेबिया की जो इंटेलिजेंस एजेंसी थी उस समय, जीआईडी, जनरल इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट, ये पूरी तरह से पैसा और हथियार मुहैया करा रहा था एंटी सोवियत जिहाद के लिए 1980 के दशक में। पाकिस्तान के राष्ट्रपति थे उस समय जिया उल हक, और जिया उल हक ने सऊदी अरेबिया से आने वाले ज़्यादातर पैसे को पाकिस्तान अफगानिस्तान बॉर्डर एरियाज में, पश्तून एरियाज में मदरसे स्थापित करने में लगा दिया और इन मदरसों में कुरान की टीचिंग्स दी जाती थी और साथ-साथ में बच्चों को सऊदी अरेबिया का जो वहाबिस्ट ब्रांड ऑफ इस्लाम है वो सिखाया जाता था। तो देखो, भारत पाकिस्तान में इस्लाम जो है वो वहाबिस्ट नहीं था, वहाबिज्म यहाँ पर इतना ज़्यादा नहीं चलता था, लेकिन जो सऊदी अरेबिया में इस्लाम का ट्रेंड था वहाबिज्म वाला, वो अब यहाँ पर सिखाया जाने लगा। बहुत ही कट्टर इस्लाम होता है ये, और इसमें इनफैक्ट तुर्की के लोगों को भी इनफिडेल माना जाता है। इनफिडेल यानी कि ये काफिर हैं, ये भी असली, असली मुसलमान नहीं है, ऐसा ये मानते थे वहाबिस्ट। और इसीलिए तुर्की को, जो कि ऑटोमन एम्पायर था, ऑटोमन एम्पायर के वंशज थे एक तरह से, उनको भी असली मुस्लिम नहीं माना जाता था। इस पूरी कहानी में ओसामा बिन लादेन का किरदार कैसे शामिल होता है, तो देखिए, एक बिन लादेन परिवार था जो यमन से गरीबी की हालत में माइग्रेट करके 1930 के दशक में सऊदी अरेबिया आया था। तो Mohammed bin Laden, who was the father of Osama bin Laden, he had migrated to Jeddah. तो जेड्डा में माइग्रेट करके यहाँ पर इन्होंने कंस्ट्रक्शन का बिजनेस स्टार्ट किया। 1930 और 40 के दशक में कई सारे छोटे बड़े इन्होंने प्रोजेक्ट्स करे, जैसे कि घर बनाए, रोड्स, ऑफिसेज, होटल्स, और धीरे धीरे जो सऊदी रूलिंग फैमिली है उसके ये नज़दीक आते गए। तो 20 सालों के अंदर इनका रिलेशन इतना क्लोज हो गया कि Saudi bin Laden group Saudi Arabia के सबसे बड़े कंस्ट्रक्शन ग्रुप्स में से एक बन गया। सबसे बड़े क्या, इनफैक्ट सबसे बड़ा कंस्ट्रक्शन ग्रुप ये बन गया। और अब तो ये इतना बड़ा कंस्ट्रक्शन ग्रुप है कि इसने मक्का और मदीना की जो बिल्डिंग्स हैं उनको पूरा रेनोवेट करने का काम इन्हें दिया गया था। तो वहां पे ज्यादातर buildings Saudi bin Laden group के द्वारा बनाई गई हैं। So it's a legitimate business. ऐसा नहीं है कि ओसामा बिन लादेन का बिजनेस है। ओसामा बिन लादेन इस फैमिली को बिलोंग करता था और उसके कई सारे भाई बहन थे, क्योंकि ये सऊदी और यमनी शेख्स में एक ट्रेडिशन था कि बहुत सारी शादियां करी जाती थी, तो इसीलिए Mohammed bin Laden who was the father of Osama, उनके लगभग 50 बच्चे थे, उन्हीं में से 17वां बच्चा था Osama bin Laden. He was the seventeenth son and he was born to a Syrian wife in 1957। तो पहले किंग सऊद और बाद में क्राउन प्रिंस, प्रिंस फैसल के अधीन बिन लादेन कंस्ट्रक्शन फर्म ने दिन दुगनी रात चौगुनी वृद्धि करी और ये सऊदी अरेबिया की सबसे अमीर फैमिलीज में से एक बन जाती है। और ये पॉलिटिकली भी बहुत पावरफुल थे क्योंकि रॉयल फैमिली के, सऊदी रॉयल फैमिली के ये बहुत ही क्लोज थे। इनफैक्ट इन्हें काफ़ी सेंसिटिव प्रोजेक्ट्स भी उस समय दिए गए, जैसे कि मैंने आपको बताया मक्का और मदीना के जो रेनोवेशन के प्रोजेक्ट्स थे वो भी इन्हीं को दे दिए गए थे। लेकिन 1967 में मोहम्मद बिन लादेन की एक प्लेन क्रैश में मृत्यु हो जाती है। अब जैसे ही बिन लादेन की डेथ होती है, यानी पिताजी बिन लादेन की डेथ होती है, तो उनके बच्चों में आपस में झगड़ा ना हो जाए, इसीलिए खुद राजा किंग फैसल एक ट्रस्ट स्थापित करते हैं इस पूरी कंस्ट्रक्शन फर्म को स्थिर रखने के लिए, स्टेबल रखने के लिए। और ये जितने भी बच्चे थे मोहम्मद बिन लादेन के, उनके रखरखाव का, पढ़ाई का जो काम है वो खुद रॉयल फैमिली ने किया। तो एक तरह से ओसामा बिन लादेन को पाल पोस कर बड़ा किसने किया था? सऊदी अरेबिया की रॉयल फैमिली ने। Not just Osama bin Laden बल्कि उसके पूरे परिवार को पाल पोस कर बड़ा एक तरह से रॉयल फैमिली ने ही किया था। एंड दे वर रिच, ऐसा नहीं कि कोई गरीबी थी इनके पास, लेकिन वो परिवार को देखो एक छत्र छाया की जरूरत होती है, तो वो रॉयल फैमिली के द्वारा दी गई। 1981 में ओसामा बिन लादेन ग्रेजुएट होता है, उसके पास इकोनॉमिक्स और पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की डिग्री थी, लेकिन उसके बाद वो करता क्या है, मुजाहिदीन के साथ अफगानिस्तान में लड़ने चला जाता है। तो ऐसा बताया जाता है कि some time in the 1980s Osama की मुलाकात कुछ अफगान मुजाहिदीन से होती है मक्का में एक यात्रा के दौरान, हज के दौरान, और यहाँ से वो उनसे इंस्पायर होकर पाकिस्तान जाता है। पाकिस्तान में वो कई सारे डोनेशन लेकर आता है, क्योंकि Osama bin Laden was very well connected, he is the son of one of the most richest people in Saudi Arabia, सबसे अमीर, अ, परिवारों में से एक का वो बेटा है। तो अपने साथ कई सारी फंडिंग लेकर आता है, कई अमीर लोगों को लेकर आता है, और जमाते इस्लामी का जो वहाँ पर ऑफिस था पाकिस्तान में इनिशियली, उसके थ्रू ऑपरेट करके ओसामा बिन लादेन काफ़ी सारी फंडिंग यहाँ पर लेकर आता है। तो जिया उल हक जो है, जो पाकिस्तान को लीड कर रहे थे, वो जमाते इस्लामी के माध्यम से ही ये पूरा कार्यक्रम चला रहे थे। तो ओसामा बिन लादेन धीरे-धीरे इस पूरे, अ, प्रोजेक्ट में एक important cog in the wheel बन जाता है, एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट बन जाता है इस पूरे प्रोग्राम का। जमात के स्टूडेंट्स ने 1979 में जब इस्लामिक रेवोल्यूशन हुआ था ईरान में, लगभग उसी समय के आसपास इस्लामाबाद में अमेरिकी एम्बेसी, अमेरिकी दूतावास को अटैक करके उस पर हमला कर दिया था, और ये भी ज़्यादा नोन फैक्ट नहीं है, और इसमें जमात के स्टूडेंट शामिल थे। तो ऐसा बताया जाता है कि उसमें ओसामा बिन लादेन भी था या उसका भी इन्वॉल्वमेंट कहीं ना कहीं था। अब ये याद रखना कि 1980s में सऊदी अरेबिया के रीजंस अलग थे अफगानिस्तान में लड़ने के और यूएस के रीजंस अलग थे, लेकिन USA की तरफ से सीआईए जो उनकी सीक्रेट एजेंसी है वो इन सभी मुजाहिदीन से टच में रहते थे, उनको पैसा मुहैया कराया जाता था। तो ऐसा कहा जाता है कि इनफैक्ट ओसामा बिन लादेन का एक सीआईए हैंडलर था, यानी कि बकायदा अमेरिका ने उसके लिए एक हैंडलर डिसाइड कर रखा था। हालांकि सीआईए ने कभी ये बात Declassify नहीं करी है कि कोई डायरेक्ट कॉन्टैक्ट उनके और ओसामा बिन लादेन के बीच में था या नहीं, बट ये बात ऑब्वियस है कि कोई ना कोई कॉन्टैक्ट तो होगा। ओसामा का बेस्ट बेनिफिट इनको ये मिला था कि वो बहुत सारा पैसा लेकर आ गया था सऊदी अरेबिया से अपने दोस्तों के साथ, और अफगानिस्तान के इस जिहाद कॉज को बहुत बूस्ट मिलता है because of this middle class Saudis who have very rich. तो आज जैसे अमेरिका के अंदर लोग दान देते हैं, अफ्रीका में भुखमरी फैल रही है, गरीबी है, उसके लिए दान दो, वैसे सऊदी अरेबिया के मिडिल क्लास फैमिली से दान मांगा जाता था पैसा, और ये सारा पैसा अफगानिस्तान में मुजाहिदीन को मुहैया कराया जाता था। तो आईएसआई जो है उसको सीआईए यानी अमेरिका से ज़्यादा पैसा सऊदीज के द्वारा मिला था, ये फैक्ट भी बहुत कम लोग जानते हैं। तो सीआईए तो पैसे देता ही था, लेकिन सऊदी से ज़्यादा पैसा उन्हें मिला था और ये सारा पैसा मोस्टली दान में आया हुआ था। अब आईएसआई और सऊदी जीआईडी जो सऊदी इंटेलिजेंस एजेंसी है, ये अहमद शाह मसूद जैसे लोगों को पसंद नहीं करते थे, क्योंकि मसूद ने शरिया के हार्ड लाइन इंटरप्रिटेशन को या फिर एक्सट्रीमिस्ट इंटरप्रिटेशन को नकार दिया था। मसूद ने कहा था शरिया कानून वगैरह मैं लागू नहीं करूंगा, and Massoud was one of the most important fighters. तो इसीलिए ये अहमद शाह मसूद से शुरुआत से चिढ़े हुए थे और इनको क्या चाहिए था, सऊदी वहाबिस्ट जो करते थे वो इन्हें, वहाबिज्म इन्हें फैलाना था अफगानिस्तान में। लेकिन मसूद और अन्य कुछ नेताओं ने, उज़्बेक्स ने मना कर दिया था कि हम इसे नहीं मानेंगे। अब ये जिहाद जब चल रहा था उस समय कई सारे अरब वॉलंटियर्स यानी कि सऊदी अरेबिया, कुवैत जैसे देशों से अरब लड़के अफगानिस्तान में जाते हैं मुजाहिद बन के। तो उस समय की इस पूरी कहानी पर एक किताब है गोस्ट वॉर्स, आपको कभी समय हो तो इसे ज़रूर पढ़िएगा। तो इसमें एक इंटरेस्टिंग किस्सा बताया गया है कि देखो अफगानिस्तान में सूफी ट्रेडिशंस थे कि जो कब्र है उसके ऊपर एक हरा कपड़ा बिछाया जाता था, उसे थोड़ा सा डेकोरेट किया जाता था। लेकिन ये वहाबी जो हैं ये तो बिल्कुल कट्टर इस्लाम में मानते थे, इनके अनुसार कोई भी कब्र डेकोरेट नहीं करनी चाहिए वरना वो एक श्राइन बन जाएगी और इस्लाम में किसी भी जगह को पूजना, किसी भी वस्तु को, किसी भी जगह को पूजना अलाउड नहीं है। तो इसीलिए ये जो श्राइन्स हैं इनको कई बार तोड़ दिया गया था वहाबिस्ट के द्वारा और इसके कारण इनमें आपस में कई जगह टेंशन्स भी हुई थी। तो इसको चाहो तो एक बार पढ़ लेना, इतना बहुत ज़्यादा एग्जाम के लिए या इस टॉपिक के लिए रिलेवेंट नहीं है। अब 1985 में क्या होता है कि ओसामा बिन लादेन चार पाँच साल से वहीं पर था, पाकिस्तान अफगानिस्तान बॉर्डर एरिया में, he had become very powerful और वो धीरे धीरे अपना रोल बढ़ाना शुरू करता है इस लड़ाई में। 1987 में जब ये तय हो गया कि सोवियत यूनियन अफगानिस्तान छोड़कर जाएगा, उसके बाद भी ये लोग यहीं बने रहते हैं और 1988 में ओसामा अपना खुद का संगठन बना लेता है al qaeda. तो अब इनको लगता था कि देखो सोवियत यूनियन हमारा पहला दुश्मन था, उसको हमने हटा दिया, लेकिन अब दूसरा दुश्मन कौन है, अमेरिका। तो इनको पता था कि अभी अमेरिका हमारी मदद कर रहा है, लेकिन कल को अमेरिका भी हमारा दुश्मन ही है। तो अमेरिका ने भी उस समय सोवियत यूनियन से नेगोशिएट करने से मना कर दिया। उनको लगता था कि अगर नेगोशिएट करेंगे तो सोवियत यूनियन जो है वो कमज़ोर नहीं पड़ेगा, और इनका लक्ष्य ये था कि सोवियत यूनियन जितना हो सके उतना कमज़ोर पड़े। अब ये अर्ली नाइन्टीज़ की कवरेज है, आप देखो ओसामा बिन लादेन की कवरेज है 92 93 के आसपास की। तो ओसामा बिन लादेन अफगानिस्तान के बाद चला गया था कुछ समय के लिए सोमालिया, तो वहाँ पर ये सड़कें वगैरह बनवा रहा था। तो देखो anti Soviet warrior puts his army on the road to peace, इस तरह का आर्टिकल छपा है दी इंडिपेंडेंट अखबार में। कुछ इन सिक्योरिटी एजेंसीज की अपनी पॉलिटिक्स भी थी, जैसे कि सीआईए को ओसामा बिन लादेन बहुत पसंद था क्योंकि अहमद शाह मसूद को एम आई फाइव ब्रिटिश और फ्रेंच सपोर्ट करते थे और आईएसआई मसूद से नफरत करती थी और आईएसआई के साथ ये इन्वॉल्व नहीं होना चाहते थे सीआईए वाले, तो ये इन्होंने ओसामा बिन लादेन को अपना आदमी बना दिया। 1990 में लादेन फिर से सऊदी अरेबिया जाता है, लेकिन अब वो जब आया तो लोगों को पता था कि ये 10 साल से वहाँ पर क्या कर रहा था अफगानिस्तान में। इसने कोशिश करी कि यमन में जाकर एक मिलिटेंट मूवमेंट चालू किया जाए जिससे साउथ यमन की कम्युनिस्ट रेजीम जो है वो उखाड़ फेंकी जाए, और इसमें भी ये लोग सक्सेसफुल रहे थे। और उसके बाद सद्दाम हुसैन के ऊपर जो हमला किया गया था 91 में, ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म 1, उस समय ओसामा बिन लादेन ने कोशिश करी थी कि वो जाकर सद्दाम हुसैन की मदद करे, लेकिन अब क्या होता है कि ओसामा पूरी तरह से एंटी यूएस हो चुका था क्योंकि उसको पसंद नहीं आया कि यूएसए ने इराक पर हमला कैसे कर दिया। भाई इराक तो जो है वो एक मुस्लिम कंट्री है, अरब मुस्लिम कंट्री है, उस पर हमला क्यों किया गया है? तो इसीलिए उसने पेशावर और अफगानिस्तान में अपने फॉलोअर्स को कहा कि अब अमेरिका का साथ छोड़ने का वक्त आ गया है 91 में, अब अमेरिका भी हमारा दुश्मन है। तो भली 10 साल उसने हमें हथियार मुहैया कराए, पैसा दिया, बट अब हमारा दुश्मन है अमेरिका। तो 92 में जब वो अमेरिका के खिलाफ बातें करने लगा तो ओसामा को सऊदी अरेबिया से निकाल दिया गया, उसे बैनिश कर दिया गया, देश से निकाल दिया गया। और अब वो जीआईडी के यानी कि सीक्रेट एजेंसी जो थी सऊदी अरेबिया की, उसकी बात भी नहीं मानता था। फिर वो चला गया सूडान, सूडान में उसने कुछ समय अपना बिताया। अल्टीमेटली वहाँ से वो वापस लौट कर आता है कहाँ पर, अफगानिस्तान में, क्योंकि अफगानिस्तान में 92 में एक समझौता हुआ था जिसके तहत एक सरकार स्थापित हुई थी, इस्लामिक स्टेट ऑफ अफगानिस्तान बना था। तो जब वो कठपुतली कम्युनिस्ट शासन था वो 92 में खत्म हो गया, इस्लामिक स्टेट ऑफ अफगानिस्तान की स्थापना होती है। वॉर लॉर्ड एरा भी इसको कहते हैं क्योंकि कई सारे वॉर लॉर्ड्स अलग अलग एरिया को कंट्रोल कर रहे थे। इन्हीं में से एक संगठन था तालिबान, जो पाकिस्तान के मदरसों से चालू हुआ, दक्षिण में कंधार से शुरू हुआ और धीरे धीरे उत्तर की तरफ बढ़ता गया और काबुल पर उसने अपना कब्जा जमा लिया बाय 1996। तो तालिबान मूवमेंट जो है ये सबसे पहले उन्हीं मदरसों में आया था जिन मदरसों को सऊदी अरेबिया के पैसे के द्वारा बनवाया गया था नाइनटीन एटीज़ में, और यहीं पर वो वहाबिस्ट आइडियोलॉजी पढ़ाई जाती थी। तो इस तरह से ओसामा बिन लादेन इस पूरे ऑपरेशन के बहुत क्लोजली लिंक्ड था। वो तालिबान की जो फाउंडिंग थी उससे काफ़ी क्लोजली लिंक्ड था। और तालिबान ने जनता को क्या प्रॉमिस किया कि हम पश्तून एरियाज में, पाकिस्तान अफगानिस्तान के बॉर्डर एरियाज में शांति लाएंगे और इसीलिए हमें सपोर्ट करो। और 96 में जब ये काबुल को अपने कंट्रोल में ले लेते हैं तो ओसामा बिन लादेन भी भागा दौड़ा चला आता है इनके पास कि चलो भैया अब आपकी सरकार आ गई है तो हम आराम से यहाँ पर रह सकते हैं। शरिया यहाँ पर लागू कर दिया जाता है और महिलाओं के अधिकारों को पूरी तरह से कुचल दिया जाता है।
अब 98 का ये एक फोटोग्राफ है जब पाकिस्तान का एक जर्नलिस्ट यहाँ पर ओसामा बिन लादेन को इंटरव्यू करने गया है, तो ये इंटरव्यू आप देख सकते हो, आराम से बैठकर ये इंटरव्यू वगैरह दिया करता था। लेकिन अब al qaeda जो 1988 में बनाया था 10 साल पहले, अब वो काफ़ी पावरफुल हो चुका है। अब इनको क्या है कि एक सरकार मिल गई है, एक ज़मीन मिल गई है जहाँ पर ये खुलेआम रह सकते हैं, कोई इन्हें रोक टोक नहीं होगी और सरकार इन्हें सपोर्ट करेगी उल्टा। तो इन्होंने क्या करा कि अमेरिका के ऊपर हमले करने शुरू किए। हमलों से पहले फरवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे में ओसामा ने एक फतवा जारी किया अमेरिका के खिलाफ और कहा कि अब अमेरिका हमारा दुश्मन नंबर वन है और इसी पर हमले करने हैं। अब अमेरिका भी इस समय हाथ पे हाथ धरा नहीं बैठा था। अमेरिका की जांच एजेंसियां जैसे कि एफबीआई, उन्हें पता था कि al qaeda जैसा संगठन एग्जिस्ट करता है और जिन लोगों को ये पहले पैसे दे रहे थे 10 साल पहले तक, अब वो इन्हीं के खिलाफ आतंकवादी साजिशें रच रहे हैं। तो 98 में एफबीआई में एक स्पेशल यूनिट बनाया जाता है आई फोर्टी नाइन, इसकी लीड, इसको लीड कर रहा जा रहा था जॉन ओनील के द्वारा। So he became a very important officer, जिन्होंने शुरुआत में ही संकेत दे दिए थे। संकेत क्या दिए थे? साफ तौर पर चेतावनी दे दी थी अमेरिकी सरकार को कि ओसामा बिन लादेन हम पर हमले करेगा। इसी आई फोर्टी नाइन यूनिट में अली सुफान नाम के एक डिटेक्टिव भी शामिल थे। इन्होंने भी ये चेतावनी दी थी कि सऊदी अरेबिया के कुछ अमीर लोगों के साथ मिलकर al qaeda एक आतंकवादी हमला प्लान करेगा। ये सब 98-99 की बातें हैं। लेकिन अमेरिका की ही दूसरी सीक्रेट एजेंसी जो विदेशी धरती पर काम करती है, सीआईए, जो इन al qaeda के आतंकवादियों को 10 साल पहले तक पैसे मुहैया करा रही थी, इसने एफबीआई की इस पूरी जांच पर रोक लगाने की कोशिश करी। अगर इन्हें कोई जानकारी चाहिए थी तो उस जानकारी को रोक दिया गया और इस प्रकार से सीआईए अपने ही 10 साल पुराने क्रियाकलापों को छुपाने के लिए किसी भी प्रकार की जानकारी अब नई जांच एजेंसियों के साथ शेयर करना नहीं चाहता था। तो कोई भी नई जांच जो हो रही थी उसको स्टोन वॉल किया जा रहा था। 7 अगस्त उन्नीस सौ अंठानवे को al qaeda की तरफ से पहला बड़ा हमला किया जाता है यूएस के ऊपर। अमेरिका के दो दूतावास अफ्रीकी देशों में, केन्या और तंजानिया में, इन पर हमला किया गया और इन दूतावास के बम धमाकों में 200 लोगों की जानें गई। ये पहला बड़ा हमला था al qaeda और उसामा बिन लादेन के द्वारा अमेरिका के ऊपर। उसके बाद एफबीआई जो है ये अपनी इन्वेस्टिगेशन को अफ्रीका की इन बॉम्बिंग्स पर भी फोकस करती है और इसी समय सीआईए ये कोशिश कर रही है कि हम फिर से al qaeda पर हमला कर दें। अब ये अपनी जानकारियां नहीं दे रहे हैं, ये क्लियर जानकारियां ही नहीं दे रहे थे कि ये al qaeda के आतंकवादी कौन थे, इन्हें तो हम ही पैसे देते थे, हमें सब कुछ पता है। सीआईए को सब कुछ पता था इनके बारे में, लेकिन एफबीआई को कोई मदद नहीं करी गई। एफबीआई कई लोगों को अरेस्ट करना चाहती थी जो सऊदी अरेबिया में इन al qaeda जैसे संगठनों से जुड़े हुए थे, सऊदी अरेबिया और यमन में, लेकिन सीआईए ने मना कर दिया कि नहीं, इन लोगों को अरेस्ट करके अमेरिका नहीं लाया जाए, बल्कि इन पर बम गिरा दो और इनको वहीं पे खत्म कर दो, तो एयर स्ट्राइक कर दो इनके खिलाफ, al qaeda ट्रेनिंग कैंप्स के खिलाफ, अफगानिस्तान और अन्य देशों में, और अरब गवर्नमेंट्स को, खास करके सऊदी अरेबिया को बिल्कुल भी इन्वॉल्व ना किया जाए। क्योंकि अगर हमने ये बात छेड़ी कि हमें आपके देश के अमीर बच्चों को अमेरिका लाना है पूछताछ करने के लिए कि क्या तुमने ओसामा बिन लादेन को पैसे दिए, तो सऊदी अरेबिया की गवर्नमेंट बहुत नाराज़ हो जाएगी और कई सारे ऐसे अमीर लोग तो डायरेक्ट रॉयल फैमिली से ताल्लुकात रखते हैं। तो एफबीआई की जो ये आई फोर्टी नाइन यूनिट थी, इसने कई लोगों के फ़ोन नंबर हासिल किए थे, जिनमें से एक अहमद अल हादा नाम का एक व्यक्ति था जो al qaeda एजेंट था और इसने एम्बेसी की बॉम्बिंग्स कराई थी। लेकिन इनके जो फ़ोन टैप के रिकॉर्ड्स हैं वो सारे सीआईए ने अपने कंट्रोल में ले लिए। सीआईए का जो एलेक्स स्टेशन था, जो al qaeda पर नज़र रखता था, उसको ये पता चला कि कुआलालंपुर, मलेशिया की राजधानी में al qaeda की एक मीटिंग होने वाली है और इस मीटिंग में क्या प्लान होगा कि अमेरिका पर एक बड़ा हमला करना है और इसके लिए पैसे की ज़रूरत है, ट्रेनिंग की ज़रूरत है। तो इस मीटिंग के बारे में भी इनको जानकारी थी सीआईए को, लेकिन इन्होंने वहां पर भी कुछ नहीं किया। इस मीटिंग में al qaeda के लीडर्स और अरब फाइनेंसर्स ने ये डिसाइड किया कि एक प्लेन हाईजैकिंग को अंजाम दिया जाएगा। लेकिन प्लेन हाईजैकिंग को अंजाम देना कोई छोटा मोटा काम नहीं है, इसमें कई महीने कई सालों की प्लानिंग लगती है। पायलट को ट्रेन करना पड़ेगा प्लेन चलाने के लिए, उड़ाने के लिए, और उसके लिए अमेरिकी ट्रेनिंग स्कूल्स में जाकर ट्रेनिंग लेनी पड़ेगी, जो काफ़ी लंबा प्रोसेस है। तो इधर तो 9/11 हमले की तैयारियां चल रही थी और इसी बीच अक्टूबर 2000 में अमेरिका के एक जहाज़ पर यूएसएस कोल, जो कि पर्शियन गल्फ में खड़ा था, उस पर हमला कर दिया गया। उस पर एक सुसाइड बॉम्ब के साथ हमला किया गया, सुसाइड बॉम्ब बोट पर लाद कर उससे भिड़ा दिया गया और यूएसएस कोल में एक बहुत बड़ा बम धमाका हुआ जिसमें कई नौसैनिक मारे गए थे। तो इस हमले की जांच करने के लिए, यूएसएस कोल पर हुए हमले की जांच करने के लिए वही आई फोर्टी नाइन के ऑफिसर्स यमन गए थे और इन्होंने कहा कि तौफीक बिन अताश नाम का एक व्यक्ति है जो मलेशिया की उस मीटिंग में भी शामिल था, वो इन हमलों के लिए जिम्मेदार है। लेकिन सीआईए ने अताश के बारे में कोई भी जानकारी देने से साफ मना कर दिया। फिर से सीआईए को पता था अताश कौन है, सीआईए के उसके साथ पुराने संपर्क थे, लेकिन इन्होंने जानकारी देने से मना कर दिया। सीआईए ने इनफैक्ट 9/11 हमलों के बाद में जब 19 आतंकवादियों के बारे में सारी जानकारी आ गई थी, उनके सीसीटीवी फुटेज आ गए थे कि जब वो हवाई जहाज में बैठने के लिए एयरपोर्ट से जा रहे थे, तो उस समय भी इन्होंने दो आतंकवादियों की फोटो छुपा दी। 17 की तो फोटो दिखा दी, दो की फोटो उस समय छिपा दी गई थी, खालिद अल मेहदर और नवाज अल हाजमी। आज दिन तक सीआईए ने इन दोनों ही आदमियों की जो फोटोज या वीडियोज हैं अमेरिका में एंटर होते हुए वो पब्लिकली जारी नहीं करी हैं। उसका कारण ये बताया जाता है कि ये दोनों ऑफिशियली सऊदी कॉन्सुलेट में गए थे और इनफैक्ट इन्हें सैन डिएगो में एक काफ़ी इन्फ्लुएंशियल, काफ़ी अमीर सऊदी परिवार के द्वारा डिनर पर भी बुलाया गया था। 9/11 हमले से जस्ट पहले फ्लाइट ट्रेनिंग स्कूल में कुछ ऐसी जानकारी बाहर आई थी कि कुछ ऐसे पायलट्स हैं जो हवाई जहाज उड़ाना तो सीख रहे हैं लेकिन उसको लैंड कैसे कराना है वो नहीं सीख रहे हैं।
तो ये काफ़ी संदेहास्पद बिहेवियर था। इसको लेकर कुछ कंप्लेंट्स भी हुई थी कि भाई साहब इनको लैंड कराना क्यों नहीं सीखना है, ये केवल उड़ाने की ट्रेनिंग ले रहे हैं और ऐसी बातें पूछ रहे हैं कि ऊंची इमारतों में कितना नज़दीक से फ्लाई किया जा सकता है। तो तब भी एफबीआई ने एक लिस्ट मांगी थी कि ये लोग कौन है, अगर कोई अरब मूल का व्यक्ति है जो अमेरिका में हवाई जहाज उड़ाने की ट्रेनिंग ले रहा है तो उसकी लिस्ट दी जाए। सीआईए ने लिस्ट दी भी, लेकिन सीआईए ने ये नहीं बताया कि इनमें से दो लोग हमें पता है कि al qaeda के लिए काम करते हैं और ये लोग यहाँ अमेरिका में हवाई जहाज उड़ाने की ट्रेनिंग ले रहे हैं। इतना तक इन्हें पता था, फिर भी ये कुछ नहीं करते हैं क्योंकि इनको अपने पुराने कुकर्मों को दुनिया के सामने नहीं लाना था। तो अब धीरे धीरे प्रेशर बनाया जाता है ऑफिसर ओनील पर कि वो एफबीआई छोड़ दें। अल्टीमेटली वो एफबीआई छोड़ देते हैं और World Trade Center पर ही सिक्योरिटी ऑफिसर का जॉब ले लेते हैं और अता का जो al qaeda सेल है वो अपने प्लान्स को फाइनलाइज कर देता है। तो Mohammed Atta who was one of the lead terrorists जिन्होंने इस हाईजैकिंग को अंजाम दिया था, उसकी मदद से, उसकी लीडरशिप में ये उन्नीस आतंकवादी चार प्लेन को सक्सेसफुली हाईजैक करके डब्ल्यूटीसी पेंटागन में क्रैश कर देते हैं। अब इस पूरे मामले की जांच करने के लिए अमेरिका ने एक सेनेट कमीशन बिठाया था, यानी कि अमेरिका की कांग्रेस के द्वारा एक जांच समिति बिठाई गई जिसने 2004 में अपनी फाइनल रिपोर्ट प्रस्तुत करी। इसमें यह बात बिल्कुल स्पष्ट तौर पर लिखी गई है कि 19 हाईजैकर्स में से 15 सऊदी अरेबिया के नागरिक थे, उनके पास पासपोर्ट थे सऊदी अरेबिया के, लेकिन बुश प्रशासन ने, तत्कालीन राष्ट्रपति जॉर्ज डब्ल्यू बुश के प्रशासन ने उन सऊदी अरेबिया के नागरिकों को बचाने की पुरजोर कोशिश करी। उन्हें तुरंत, उनके परिवार वालों को तुरंत सऊदी अरेबिया भेजा गया। मीडिया में टाइमली जानकारी नहीं दी गई कि ज़्यादातर आतंकवादी सऊदी अरेबिया के हैं। सारा बलि का बकरा बनाया गया अफगानिस्तान को, तालिबान को। ये बात ज़्यादातर बाहर आई ही नहीं कि ये सारे नागरिक एक्चुअली सऊदी अरेबिया के हैं, इनका अफगानिस्तान से कोई लेना देना नहीं है। हाँ, प्लानिंग सारी तालिबान ने नहीं, al qaeda ने करी थी जो अफगानिस्तान में बैठा था उसामा बिन लादेन, लेकिन ये सारे हाईजैकर्स जो हैं ये मोस्टली इजिप्ट या सऊदी अरेबिया के थे। 15 out of 19 were from Saudi Arabia. तो इसी रिपोर्ट के 28 पेजेस को 2004 में क्लासिफाइड कर दिया गया था। क्लासिफाइड का मतलब है कि किसी चीज़ को गोपनीय कर दिया गया है तो अब वो जनता के लिए अवेलेबल नहीं है, क्योंकि यहाँ पर जो सेनेटर्स इन्वॉल्व थे उन्होंने पूरी कोशिश करी थी कि सऊदी अरेबिया को इसमें दोषी ठहराया जाए, लेकिन अमेरिकी सरकार अपने ऑयल रिलेशंस के कारण सऊदी अरेबिया को नाराज़ नहीं करना चाहती। तो ये 28 पेज जो साफ तौर पर ये प्रूव कर देंगे कि सऊदी अरेबिया की सरकार इन 9/11 के हमलों में संलिप्त थी या कम से कम उसके नागरिक संलिप्त थे और उसके बावजूद उन नागरिकों पर कोई कार्रवाई नहीं करी गई, तो यह एक बहुत बड़ा पॉलिटिकल इशू है अमेरिका के अंदर। ये मामला इतना पेचीदा और अमेरिका के जियोपॉलिटिक्स के लिए इतना सेंसिटिव है कि ओबामा जैसे तथाकथित लिबरल प्रेसिडेंट ने भी 9/11 के सर्वाइवर्स की परिवारों के द्वारा दायर करी गई याचिका को खारिज करवाने के लिए एक वीटो अधिकार का इस्तेमाल किया। तो इन परिवारों ने कोर्ट में दरखास्त करी थी कि हमें परमिशन दी जाए कि हम सऊदी अरेबिया के खिलाफ केस चलाएं, सऊदी गवर्नमेंट के खिलाफ केस चलाएं कि हमारे चाहने वाले या हमारे परिवार वाले जो मारे गए थे उस दिन 9/11 के दिन, उसके पीछे सऊदी अरेबिया की सरकार का हाथ है एंड उनको सज़ा देनी चाहिए। लेकिन इस तरह का कोई कोर्ट केस ना चल पाए, इसके लिए बराक ओबामा ने स्पेशली एक कानून पास किया था। और ये क्यों किया गया? क्योंकि अमेरिका के ऑयल और जियोपॉलिटिक इंटरेस्ट जो है वो सऊदी अरेबिया के साथ बहुत ही क्लोजली लिंक्ड है। तो अब सिचुएशन क्या है? देखो, यूएस कांग्रेस ने फाइनली उस पुराने ओबामा के वीटो को ओवरराइड कर दिया है। तो न्यूयॉर्क में एक नया केस दर्ज किया गया था जिसमें फिर से वही बात करी गई है कि सऊदी अरेबिया की सरकार के जो ऑफिसर्स हैं उनको पूरी जानकारी थी, हाईजैकर्स को वो सपोर्ट कर रहे थे 9/11 Attacks के समय। लेकिन ये सभी बातें तभी प्रूव हो सकती हैं जब उन 28 पेजों को पब्लिक कर दिया जाए। तो वो जो 9/11 कमीशन की रिपोर्ट है उसको Declassify कर दिया जाए, ऐसा आदेश अभी जो बाइडन ने दे दिया है। 9/11 की डेट को यानी 11 सितंबर 2021 को ही ये दस्तावेज पब्लिक किए जाएंगे और जो बातें मैं आपको बता रहा हूँ मोस्टली यही बातें उसमें वैलिडेट हो जाएंगी। अभी भी कई सोर्सेज ये बातें बताते हैं जो मैंने आपको बताया, ये मोस्टली जो ऑफिसर्स के इंटरव्यूज वगैरह हैं जो एफबीआई में काम करते थे उनके बेसिस पर मैं आपको बता रहा हूँ। कई सारी इसकी डिटेल्ड रिपोर्ट्स हैं, आप खुद पढ़ सकते हैं। सीएनएन, न्यूयॉर्क टाइम्स, कई सारे न्यूज़ वेबसाइट्स पे, बीबीसी पे, बहुत सारी वेबसाइट्स हैं जिन पर ये सारे आर्टिकल्स आपको मिल जाएंगे। लेकिन ये जो ऑफिशियल रिपोर्ट है ये सरकार के द्वारा वेरीफाई कर देगी कि हाँ सऊदी अरेबिया संलिप्त था, सऊदी अरेबिया के बड़े-बड़े परिवारों के लोग या फिर सऊदी अरेबियन गवर्नमेंट खुद उन आतंकवादियों को सपोर्ट कर रही थी। और अगर बाइडन ये Declassify नहीं करते तो विक्टिम्स के जो परिवार हैं उन्होंने साफ तौर पर बाइडन को चेतावनी दे दी थी कि आप 9/11 के किसी भी सम्मान समारोह में, कमेमोरेशन में मत आना अगर आप ये रिपोर्ट को Declassify नहीं करते हो। तो इसीलिए प्रेसिडेंट बाइडन ने अब एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर जारी किया है और एफबीआई को कहा है कि इसको Declassify करो, गोपनीयता के दायरे से इसे बाहर लाया जाए और जो भी जानकारी उसमें है वो इन परिवारों को दी जाए। और अगर कोई एडिशनल डॉक्यूमेंट आया है जैसे कि कोई फ़ोन या बैंक रिकॉर्ड्स इसी घटना से संबंधित, इसी इन्वेस्टिगेशन से संबंधित, तो उसको भी रिव्यू किया जा सकता है। तो I hope आपको ये 9/11 की पूरी कहानी इंटरेस्टिंग लगी। थोड़ा लंबा lecture था क्योंकि इसके अंदर हम डिटेल्ड हिस्ट्री में गए थे, लेकिन अगर आपको अच्छा लगा तो इसको लाइक ज़रूर कीजिए, कमेंट में बताइए, अपना फीडबैक ज़रूर दीजिए कमेंट में हमेशा। और लाइक देने से क्या होता है कि यूट्यूब को पता चलता है कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा और वो दूसरे लोगों को भी सजेस्ट करता है कि ये वीडियो देख लो। तो चलिए इसी के साथ ये lecture को तो हम समाप्त कर देंगे, लेकिन UPSC Exam से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी है। देखिए, UPSC Exam के लिए आपको एक शेड्यूल की ज़रूरत होती है और इस शेड्यूल के तहत पढ़ाई ही आपको सफलता हासिल करवाएगी। तो यहाँ पर Unacademy प्लेटफॉर्म पर भारत के बेस्ट एजुकेटर्स लाइव पढ़ाते हैं और इन टीचर्स की क्लासेस को आप अवेल करने के लिए एक सब्सक्रिप्शन परचेज कर सकते हैं। जो भी सब्सक्रिप्शन आप लें उस पर आपको सीधा 10% डिस्काउंट मिलेगा if you are using the referral code Mahipal. और यहाँ पर जीएस और ऑप्शनल का जो कॉम्बो कोर्स है उसका प्राइस अभी 49,680 है और ये प्राइस इस महीने के अंदर अंदर बढ़ने वाला है। सभी प्लस सब्सक्रिप्शन के प्राइसेस में थोड़ी बढ़ोतरी होगी, तो बेस्ट यही है कि अभी जल्द से जल्द इन सब्सक्रिप्शंस को आप अवेल कर लें। वन ईयर सब्सक्रिप्शन अगर आप लेते हैं तो उसमें आपको किताबें फ्री मिलती हैं, कॉम्बो सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो उसमें भी किताबें आपको फ्री मिलती हैं। आप चाहें तो ईएमआई ऑप्शन पर भी इन कोर्स को अवेल कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा लर्नर लिंक, लर्नर लिंक नाम से, उसको क्लिक करें, उसमें आपकी डिटेल्स मांगी जाएंगी, फ़ोन नंबर, ईमेल एटसेट्रा, वो आप बता देंगे। हमारे टीम मेंबर आपसे संपर्क करके आपको पूरा प्रोसेस गाइड कर देंगे। आपको हर महीने एक छोटी सी कीमत अदा करनी है अपने सपने को पूरा करने के लिए। और ये नए बैचेस हैं, इनका शेड्यूल आपको ऐप पर मिल जाएगा। मेरा 15 सितंबर से Post Independence History का एक नया कोर्स स्टार्ट हो रहा है प्लस प्लेटफॉर्म पर, उसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में है, सो डू ज्वाइन दैट। हमारी 3 फ्री टेस्ट सीरीज है, इनका फायदा उठाइए, कॉम्बैट में हिस्सा लीजिए, अनलॉक कोड महिपाल यूज़ कीजिए। कहीं पर भी अगर अनलॉक कोड मांगा जाता है, कॉम्बैट में हिस्सा लेकर आपको scholarships मिल सकती हैं। Thank you very much, have a great day.